Uorfi Javed अब इंडस्ट्री का एक जाना माना चेहरा बन गई हैं। अपने अतरंगी आउटफिट्स और बेबाक बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाली उर्फी आज इन दिनों अपनी वेब सीरीज फॉलो कर लो यार में नजर आ रही हैं। इस शो में उर्फी जावेद ने अपने जिंदगी के सभी राज फैंस के सामने खोल कर रख दिए हैं। शो में उर्फी जावेद की तीनों बहनें उरुसा, अस्फी और डॉली जावेद के बीच की बॉन्डिंग भी दिखाई गई है। इसके अलावा फॉलो कर लो यार में उर्फी जावेद की अम्मी जाकिया ने भी अपने बीते कल से जुड़ी कई बड़े राज खोले हैं। अब हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान उर्फी की बहनों ने बताया कि उनके पिता ने घर में सौ कैमरे लगवा रखे थे और वो उन कैमरों से अपनी बेटियों की निगरानी करते थे। एक इंटरव्यू में उर्फी के तीनों बहनें उरुसा, अस्फी और डॉली ने बताया कि वह बचपन से ही सौ कैमरों की निगरानी में पली बड़ी हैं। उरुसा, अस्फी और डॉली ने बताया कि उनके पिता के कारण उन्हें सिर में दर्द होता था। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि धर्म वो होता है जिसको आप प्यार करते हो। आप किसी को भी धर्म के नाम पर परेशान नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते कि अगर तुम ये काम कर रहे हो तो तुम अच्छे मुसलमान नहीं हो या फिर तुम धार्मिक नहीं हो। ऐसा करोगे तो तुम्हारे साथ ऐसा होगा। और फिर जावेद की बहनों ने बताया कि उनके पिता उन पर तो धर्म के नाम पर खूब पाबंदियां लगाया करते थे, लेकिन वह खुद ना तो कभी रोजे रखते थे और ना ही पांच टाइम की नमाज पढ़ते थे। उन्होंने बताया, हम तो फिर भी ये सारी चीजें कर लेते हैं। इसके अलावा तीनों बहनों ने ये भी बताया कि उनकी माँ ने उन्हें नमाज पढ़ना सिखाया, लेकिन उनके पिता कुछ भी नहीं करते थे। उन्होंने बताया कि हमारे घर में सौ कैमरे लगे थे, लिविंग एरिया में, डाइनिंग एरिया में, छत पर दो कमरे, छत के बाहर दो कमरे। उन्होंने बताया कि जहाँ हम बहनें बैठकर पढ़ती थी वहां पर उन्होंने लकड़ी का दरवाजा हटवाकर कांच का लगवा दिया था, जिससे वो हम पर नजर रख सके।